हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G thirty one Android mobile phone में सिस्टम नेविगेशन सेटिंग को आप कैसे चेंज कर सकते हैं और ये सिस्टम नेविगेशन सेटिंग चेंज करने के बाद जो है किस तरीके से काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सबसे नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है ये सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिस्टम के ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जेस्चर पे आपको टैप करना है। इसके बाद आपको जेस्चर के इस पेज में सिस्टम सिस्टम नेविगेशन का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिस्टम नेविगेशन पे आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम नेविगेशन के इस पेज में नीचे की साइड में दो ऑप्शन मिलते हैं, जेस्चर नेविगेशन और थ्री बटन नेविगेशन। अब ये जो आपका पहले से टिक मार्क लगा हुआ होता है थ्री बटन नेविगेशन पर, तो आपके थ्री बटन नेविगेशन होते क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। ये जो आपके मोबाइल के back button, home screen button, overview button जो ये होते हैं आपके, ये आपके थ्री बटन नेविगेशन होते हैं, ठीक है। अब आपको सिस्टम नेविगेशन चेंज करने के लिए आपको ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है जेस्चर नेविगेशन का। तो जेस्चर नेविगेशन पे आपको सिलेक्ट करना है इस तरीके से, तो आपके मोबाइल की सेटिंग जो है वो चेंज हो जाएगी। इसके बाद ये पेज आता है तो आपको इसे ओके कर देना है। तो इस तरीके से आपके ये मोबाइल की सिस्टम नेविगेशन सेटिंग जो चेंज हो जाती है। अब आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे जो है कोई भी थ्री बटन नेविगेशन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे हैं हमारे मोबाइल फ़ोन में। अब आपको ये, ये सेटिंग जो है यूज़ कैसे करनी है मैं आपको ये बता देता हूँ। आपका ये मोबाइल का जो लेफ्ट का जो ये हिस्सा है, ठीक है, इस पर आपको जो है लेफ्ट साइड से ऐसे करना है तो आपका जो पेज है वो बैक साइड पे चला जाएगा। लेफ्ट साइड से ऐसे करेंगे तो आपका पेज जो है वो बैक साइड पे चला जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से राइट साइड से भी अगर यूँ करते हैं तो आपका फिर भी जो है ये mobile phone back back page पे चला जाएगा। ये देखिए मैं इस साइड से भी ऐसे करूँगा तो ये हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो बैक पेज पे चला जाता है। तो इस तरीके से आप जो है ये सिस्टम नेविगेशन सेटिंग को चेंज कर सकते हैं अपने Motorola G thirty one Android mobile phone में।